ਛੋਟੀ ਭੈਣ ਸਨੇਹ ਲਤਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਮੜੀ ਦੀ ਤਕਲੀਫ ਸੀ, ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਜਾਗ ਕੇ ਖਾਰਸ਼ ਕਰਕੇ ਵੀ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਕਈ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦਿੱਲੀ ਚੱਕਰ ਕੱਢ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਆਰਾਮ ਆਉਣ ਤੇ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਸਮਾਜ ਸੇਵਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀਆਂ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਕਈ 10-15 ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਸਭ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਕੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚਾਇਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਸੋਚ ਸਕਦੇ ਆ, ਪਰ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਕਰਨਾ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਔਖਾ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਹਿੰਮਤ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਜ਼ਾਰ ਲਿਆਉਂਗਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ਾਰ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ? ਦਿੱਲੀ ਗਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਨੇ ਕੁ ਲੋਕੀ ਆਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਗੁੱਲ- ਗੱਲ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਲੋਕੀ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਇਤਬਾਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦੇ, ਇਹ ਇੱਕ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ ਵੀ ਇਹਦੇ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਮਾਨਤਾ ਹੈ ਇਹਦੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਟ੍ਰੇਨ 12 ਵਜੇ ਪਹੁੰਚਣੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਰਾਤੀ ਆ ਜਾਓ, ਆ ਗਈ ਸਵੇਰੇ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ, ਵੱਡੀ ਹਿੰਮਤ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮਿਹਰ ਕਰੇ, ਇਸ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ੇ। ਮੈਂ ਬੀਬੀ ਸਨੇਹ ਲਤਾ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਬੋਲਿਆ ਸੀ, ਹੁਣ ਵੈਬਸਾਈਟ ਚੱਲ ਜਾਣਾ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਦੇਖਣਾ, ਪੜ੍ਹਨਾ, ਹੁਣ ਵੀ ਸੁਣ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣੇਗੀ। ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਪੀੜਤ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਹੀ ਦਿਸ਼ਾ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਸਹੀ ਇਲਾਜ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਆਪ ਕਿਰਪਾ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। मेरा नाम स्नेहलता है, मैं दिल्ली से आई हूँ। मेरे को तीन चार साल पहले मतलब एलर्जी हुई थी। एलर्जी भी ऐसी कि एक तरह का कोढ़ जैसा रोग था। पूरा दिन शरीर पे मतलब सुइयाँ चुभती रहती थी और मैं खारिश करती रहती थी। जब तक मैं ब्लड नहीं निकाल लेती थी अपने शरीर से, तब तक मेरे को चैन नहीं पड़ता था। चक्कू, कैंची, मतलब कुछ भी मुझे मिल, और तो और मैं रेगमाल तक मैं अपने शरीर पे लगाती थी, जिससे मेरे को आराम मिलता था। मुझे पता नहीं चलता था कि कितना ब्लड आ रहा है, कितना नहीं आ रहा, मुझे कुछ नहीं मालूम। मतलब मेरा हालत बहुत बुरी थी। मैंने डेढ़ साल उसका इलाज किया, अंग्रेजी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, कोई डॉक्टर मैंने नहीं छोड़ा। और तो और लास्ट में मैंने एक स्टेरॉयड तक टैबलेट खा ली थी, जो मैंने एक महीना खानी थी, उसका कोर्स भी मैंने पूरा कर लिया था। उससे मेरा शरीर एकदम फूल गया, एकदम आंखें एकदम सूज गई। और मेरे को किसी डॉक्टर ने बोला कि ये आप क्या खा रहे हो, आपको पता भी है क्या खा रहे हो, या आप मीठा जहर खा रहे हो जो आपको शरीर को धीरे धीरे ख़त्म कर रहा है। मैं कहा कोई बात नहीं, मेरा शरीर तो ठीक हो रहा है ना, मेरी एलर्जी ठीक हो गई है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। कहते हैं एलर्जी ठीक हो रही है लेकिन आपका शरीर ख़त्म हो रहा है। लेकिन मैं उसको गोली को छोड़ना नहीं चाहती थी। फिर मुझे पता नहीं कैसे हुआ कि मैं कहा, मेरे हस्बैंड ने कहा कि ना ये दवाई तू छोड़ दे, तेरी शक्ल एकदम चेंज हो गई है, तेरा कुछ नहीं नज़र आ रहा फेस में, आंखें बंद हो गई हैं बिल्कुल, मतलब बदरंगा हो गया था चेहरा।
तो मेरे को छोड़ने में भी उस स्टेरॉइड को छोड़ने में भी एक महीना लग गया। जब मैंने छोड़ी तो मेरी और हालत बिगड़ गई। मैं डेढ़ साल इलाज किया। उसके बाद जब मैं परेशान हो गई तो मेरी फ्रेंड थी एक, उसने कहा कि ना तू गुरुद्वारे जा, लुधियाना में, सॉरी गुरुद्वारे नहीं, एक वैद है वहाँ जड़ी बूटियाँ पीस के देता है, तो वहाँ तू जा, वहाँ तू ज़रूर ठीक हो जाएगी। मैं उसकी बात मान के मैं कहा मेरा ये आखिरी वैद है, मैं उसके पास जाऊँगी, उसके बाद मेरा कोई डॉक्टर इलाज नहीं कर पाया, तो उसके बाद मेरा इलाज सिर्फ सुसाइड ही है। मैं अपना घर में बायकाट करके आई थी, मैं कहा मैं घर घर से जाऊंगी दोबारा वापसी नहीं आऊँगी। मैं वैद के पास आई, वैद ने मेरी नब्ज वगैरह देखी, उसने कहा कि ना छः महीने साल लग जाएगा आपको, ये दवाई खानी पड़ेगी, लेकिन गारंटी कोई नहीं है ठीक होगी कि नहीं होगी। तो पूरे शरीर मेरे कपड़े ब्लड से भरे हुए थे। तो उसने हालत देखी, कहता कि ना बहन जी वैसे कोई विश्वास नहीं है कि आप ठीक होगे कि नहीं होगे। मैं कहा फिर मैं दवाई किस लिए लूँ? फिर उन्होंने मेरे से आठ हज़ार ले लिए और दवाई की शीशी पकड़ा दी। मैं जैसी दवाई लेके घर आई, रात को ग्यारह बजे मैं ट्रेन से दिल्ली पहुंची और रात को सपने में, मतलब सपने में क्या, मेरे को बुआ के लड़के का फ़ोन आया, कहते दीदी आप लुधियाना आए थे? मैंने कहा हाँ। कहते लुधियाने में तो एक गुरुद्वारा है, वहाँ मैंने सुना है कि बहुत भयंकर भयंकर बीमारियाँ ठीक हुई हैं, तो आप वहाँ क्यों नहीं गए? मैं कहा मुझे मालूम ही नहीं था। तो कहते दीदी आप दोबारा लुधियाना आओ। मैं कहा मैं गुरुद्वारे पे विश्वास नहीं करती, गुरुद्वारे में अगर ठीक होने लग गए तो फिर डॉक्टरों के पास कौन जाएगा? मैं कहा मैं नहीं जाती। बस मैं उसका बात सुन के मैंने फ़ोन काट दिया और मैं घर, मतलब घर में ही रह गई। रात को सोई हूँ, मुझे सपने में मतलब जैसे बाबा जी आए, उन्होंने कहा कि ना जहाँ तूने ठीक होना था वहाँ से तू तू दवाई की शीशी उठा के आ गई है, भेजा मैंने तेरे को गुरुद्वारे में था, तो तूने ठीक तो वहीं होना था। फिर बस मुझे सुबह उठी, मैंने हस्बैंड को कहा, मैं कहा ऐसे ऐसे मैंने सपना देखा है, तो मुझे सपने में बाबा जी आए हैं, उन्होंने कहा है कि तू ठीक तो वहाँ हो गई, अब बताओ मैं क्या करूँ। वो भी परेशान थे, दवाइयाँ मेरे शरीर पे लगा लगा के। तो उन्होंने कहा देख ले तू जा सकती है, तेरे में हिम्मत है तो। मैं कहा नहीं मैं जाऊँगी। तो मैं कहा बस ये मेरा आखिरी है, इसके बाद मैं कहीं नहीं जाऊँगी, इसके बाद बस। कहते चल तू चली जा, अपनी सिस्टर को बोल उसके साथ चली जा। वैसे ही मैं समागम में आई, तीन सौ पचासी एल उस टाइम बन रहा था, मैं दूसरे में आई थी। वहाँ आई तो मैंने रात सुबह पाँच बजे मैंने जैसे अरदास की, मैंने कहा बाबा जी अब आखिरी डॉक्टर हो मेरे आप, अगर आपके पास मेरा इलाज है तो मुझे आज ही मुझे चमत्कार दिखाओ जिससे मुझे विश्वास होके हो जाए कि मुझे यहाँ ठीक होना है। तो बस मैंने अरदास की और मैंने दूसरा समागम शुरू हुआ ग्यारह बजे, एक सुबह पाँच बजे साढ़े पाँच शुरू होता, दूसरा ग्यारह बजे। ग्यारह बजे मुझे जैसे लगा कि मुझे कुछ महसूस हुआ कि आज मैंने शरीर पे हाथ नहीं लगाया, नहीं तो मैं चौबीस घंटे मतलब काटती रहती थी शरीर को।
तो उस ग्यारह बजे मुझे महसूस हुआ कि बाबा जी ने शायद मेरी सुन ली है। तो मुझे बस वही मैं विश्वास लेके मैं अगले दिन सुबह की ट्रेन से वापसी आ गई। फिर मैंने डॉक्टर साहब को फ़ोन किया, डॉक्टर साहब मेरे को पंद्रह बीस परसेंट फ़र्क है, मेरे को पूरी हंड्रेड परसेंट मैं कैसे ठीक होऊंगी? डॉक्टर साहब ने कहा कि आपको सितंबर में कैंप लगेगा, कैंप में आप पाँच दिन के लिए आना, पाँच दिन में आप बिल्कुल ठीक होके जाओगे, जो दवाई ले रही है जो भी लगा रही है सब बाहर फेंक दियो। मैं कहा ठीक है डॉक्टर साहब। मैं दवाइयाँ वगैरह सारी लेके आई थी, कैंप में आई थी और कैंप में मुझे पाँच दिन मैं रही और मैंने सारी दवाइयाँ, तेल तूल जो क्रीमें मैं दुनिया भर की इकट्ठी करके मैंने बैग भरा हुआ था, सारी की सारी मैंने बाहर फेंक दी और मैंने विश्वास कर लिया कि बाबा जी आपने ही मुझे ठीक करना है। और मैं पाँच दिन में बिल्कुल ठीक होके गई और निशान मेरे दो तीन महीने बाद ही गए थे, मतलब खारिश मेरी बिल्कुल ठीक हो गई तीन महीने के अंदर अंदर। और थोड़े दिनों बाद ही मतलब मेरा भतीजा उसको वो चल नहीं सकता था, तो उसकी टांग मतलब पैर रख नहीं सकता था और दिल में छेद था। तो डॉक्टर ने कहा कि इसका भी मुश्किल ही है, वो वीक बहुत था। तो मैंने उसको बताया, उसको पंजाबी बाग कैंप में लेके गई, वो भी तीन महीने उसने सुना होगा, तीन महीने के बाद उसको भी मतलब वो भी चलने लग गया और उसका दिल का छेद दिखाया डॉक्टर साहब को, कहता है वो भी बिल्कुल ठीक हो गया। वो सारा दिन Gurbani का पाठ सुनता है, पूरा दिन टीवी में Gurbani देखता है। तीन साल का बच्चा जो कार्टून देखने का टाइम है उसका, और वो सारा दिन Gurbani सुनता है। हम देख के उसको हैरान होते हैं कि जैसे बाबा जी ने हमारे ऊपर कृपा की वैसे आप सब पर भी कृपा करें। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।